हेलो दोस्तों, अगर आपका डीमेट अकाउंट Groww के अंदर है और आपने एक साल से कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं किया है, कोई भी ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, तो आपका डीमेट अकाउंट Dormant हो चुका है, डीएक्टिवेट हो चुका है। आपको अपनी बेसिक डिटेल फिल करके रीएक्टिवेट करना होगा। आप अपनी डिटेल अपडेट करना चाहते हैं तो उसको भी अपडेट कर सकते हैं। रीएक्टिवेट करने का प्रोसेस क्या रहता है, चलिए मैं आपको Groww app में दिखाता हूँ। दोस्तों सबसे पहले Groww app को ओपन करेंगे। अगर आपके पास में एप्लीकेशन नहीं है तो प्ले स्टोर से आप डाउनलोड करके सिंपली आपको इसको ओपन कर लेना है। जैसे आप इसे ओपन करेंगे, 4 डिजिट पिन के थ्रू आपको इसमें लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करते ही आपको यहाँ पे होम स्क्रीन पे देखने को मिलेगा रीएक्टिवेट योर अकाउंट, यानी आपको लिखा हुआ भी है कि आपके अकाउंट को यहाँ पे एक साल से ज़्यादा का टाइम हो चुका है बिना किसी एक्टिविटी किए हुए, तो आपको एक्टिवेट करना है तो रीएक्टिवेट नाउ नीचे में आपको ग्रीन कलर में लिखा हुआ आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे दोस्तों, आपको यहाँ पे डिटेल शो करेगी आपकी, जैसे कि आपको यहाँ पे इनकम डिटेल शो करेगी, ऑक्यूपेशन शो करेगा, मैरिटल स्टेटस आपको शो करेगा और आपको एड्रेस शो करेगा। इनमें से अगर आपको कोई भी चेंज करना है तो आपको नीचे में देखिए एडिट डिटेल का ऑप्शन दिया गया है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो फर्स्ट आपको यहाँ पे ऑक्यूपेशन पूछा गया है। अगर आप लोग यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉय से अगर आप कोई भी गवर्नमेंट सर्विस लग चुके हैं तो वो आप अपडेट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। कोई भी आप अपडेट करना चाहते हैं अपना काम तो आप यहाँ से कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको इनकम अपडेट का ऑप्शन मिलेगा। आपकी इनकम अगर ज़्यादा हो चुकी है, कम हो चुकी है तो आप यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद में मैरिटल स्टेटस पूछा गया है, आपकी अगर शादी हो चुकी है तो आप मैरिड भी यहाँ पे कर सकते हैं, अगर आप सिंगल है तो सिंगल कर सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट पेज पे आपको यहाँ पे डिजी लॉकर डॉक्यूमेंट फॉर केवाईसी का पेज शो करेगा, तो आपको यहाँ पे नीचे की साइड में प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों, आपको यहाँ पे ई साइन करना होगा। तो नीचे की साइड में आपको यहाँ पे देखिए अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपको अपना आधार नंबर यहाँ पे एंटर करके जो ये कैप्चा दिया गया है ये सामने वाले बॉक्स में एंटर करके नेक्स्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ पे एंटर करके कंटिन्यू के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे 6 डिजिट का सिक्योरिटी पिन पूछा गया है। अगर आप डिजी लॉकर पहले से यूज़ करते हैं, आपके पास में पिन है तो आप यहाँ पे पिन एंटर कर सकते हैं। अगर आपके पास में पिन नहीं है तो फॉरगेट सिक्योरिटी पिन, इस पर आप यहाँ पे नीचे में क्लिक करेंगे, अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आप एंटर करके कंटिन्यू के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। कोई भी नया सिक्योरिटी पिन आप यहाँ पे एंटर करके और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आपके पास में पहले से पिन अवेलेबल है तो आपको यहाँ पे पिन फॉरगेट करने की ज़रूरत नहीं है, आप पहले वाला पिन यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे पिन एंटर करके कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके नेक्स्ट आपको यहाँ पे केवाईसी डिटेल शो करेगी। आपको यहाँ पे नीचे में आपको यहाँ पे अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे फेस डॉक्यूमेंट नीचे में आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे थोड़ा सा आपको यहाँ पे टाइम लगेगा, प्रोसेसिंग होएगा और उसके बाद में आपको नेक्स्ट प्रोसेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद में आपको एक सेल्फी कैप्चर करना है, तो आपको यहाँ पे नीचे की साइड में ओपन कैमरा के ऑप्शन पे क्लिक करके और बिल्कुल सामने देख के आपको यहाँ पे क्लियर सेल्फी है वो कैप्चर करना है। इसमें जो भी आपको परमिशन पूछी जाए उसके लिए आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है।
सेल्फी कैप्चर करने के बाद में फिर से आपको यहाँ पे ई साइन करना है, तो नीचे की साइड में प्रोसीड के ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट आपको यहाँ पे नीचे में साइन नाउ के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। आपको इस बॉक्स पे क्लिक करके अपना आधार नंबर यहाँ पे एंटर करके सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल पे फिर से आपको ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर करके वेरीफाई एंड ई साइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपका ई साइन प्रोसेस कंप्लीट होते ही आपका जो अकाउंट एक्टिवेशन का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है। एक से दो दिन में आपका यहाँ पे अकाउंट है वो रीएक्टिवेट कर दिया जाएगा और उसके बाद में आप Groww app को फिर से ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में। Thanks for watching this video.